नमस्कार, मैं Renu Arora आज आपको वसंत का पाठ आठ, यह सबसे कठिन समय नहीं, जो एक कविता है, पढ़ाने जा रही हूँ। प्रस्तुत कविता में जया जादवानी जी ने यह समझाना चाहा है कि यह सबसे कठिन समय नहीं है। यह समय संसार का सबसे मुश्किल समय नहीं है। अभी तो चिड़िया अपनी चोंच में तिनका दबाकर घोंसला बनाने की तैयारी है। अभी भी पेड़ से गिरती हुई पत्तियों को थामने के लिए एक हाथ बैठा है। इन कुछ उदाहरणों द्वारा कवित्री समझाना चाहती है कि हमें कभी भी मुश्किल घड़ी को मुश्किल घड़ी ना समझकर उसे हिम्मत और हौसले से पार करना चाहिए। तो आइए देखते हैं कविता में कवित्री क्या कहना चाहती हैं। नहीं, यह सबसे कठिन समय नहीं। अभी भी दबा है चिड़िया की चोंच में तिनका और वह उड़ने की तैयारी में है। अभी भी झरती हुई पत्ती को थामने को बैठा है एक हाथ। प्रस्तुत पंक्तियों के अनुसार भले ही हर तरफ अविश्वास और अंधकार छाया है, लेकिन अभी भी उनके मन में आशा की किरण चमक रही है। कवित्री कहती हैं, ये सबसे बुरा समय नहीं है। देखो, अभी भी चिड़िया अपना घोंसला बुनने के लिए तिनके जमा कर रही है। वृक्ष से गिरती हुई पत्ती को थामने के लिए कोई हाथ अभी भी मौजूद है। अभी भी भीड़ है स्टेशन पर। अभी भी एक रेलगाड़ी जाती है गंतव्य तक। गंतव्य यानी कि जहाँ हमें पहुँचना हो, जहाँ कोई कर रहा होगा प्रतीक्षा। अभी भी कहता है कोई किसी को, जल्दी आ जाओ कि अब सूरज डूबने का वक्त हो गया है। अभी कहा जाता है कथा का वह आखिरी हिस्सा जो बूढ़ी नानी सुना रही सदियों से दुनिया के तमाम बच्चों को। अभी भी आती है एक बस अंतरिक्ष के पार की दुनिया से, लाएगी बचे हुए लोगों की खबर। नहीं, यह सबसे कठिन समय नहीं। अर्थात अभी भी अपनी मंजिल तक पहुँचने का इंतज़ार कर रहे यात्रियों को उनकी मंजिल तक ले जाने वाली गाड़ी आती है। कवित्री ने निराशा से भरे इस संसार में भी आशा का दामन थाम रखा है। तभी वो इन पंक्तियों में कहती है कि यह सबसे बुरा समय नहीं है। आज भी कोई घर पर किसी का इंतज़ार करता है और सूरज डूबने से पहले उसे घर बुलाता है। जब तक इस दुनिया में दादी नानी की कहानी दिलचस्प सुनाई जा रही हैं और वह बच्चों के कानों में गूंजती रहती हैं, तब तक ये दुनिया बसी रहेगी और सबसे बुरा वक्त नहीं आएगा। तो देखा बच्चों आपने, अगर हम किसी भी कठिन समय को अपने हिम्मत और हौसले बुलंद कर कर उसको बिताएँगे तो कोई कठिन समय कठिन नहीं रहेगा। इसीलिए हमें हर वक्त को हिम्मत से और समझदारी से बिताना चाहिए। धन्यवाद।